हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम स्टार्ट करते हैं chapter class three chapter two window. अब विंडोज़ मतलब कंप्यूटर हमें स्टार्ट कैसे करें विंडोज़ के कंप्यूटर कैसे स्टार्ट होते हैं और विंडोज़ के कंप्यूटर की जब स्क्रीन ओपन होती है तो वो कैसी होती है? जब हम उन्हें शट उसके आइकॉन्स कौन से कौन से होते हैं? उसके मेन्यू कौन से हैं, सब मेन्यू कौन से हैं, उसको बंद कैसे किया जाता है, ये सब आज हम इस चैप्टर्स में चैप्टर्स में पढ़ेंगे। विंडोज़ में हमारा फ़र्स्ट टॉपिक है स्टार्टिंग विंडोज़। तो हम विंडोज़ स्टार्ट कैसे कर सकते हैं? When you switch on the computers, Windows start automatically. You will see a screen with many small pictures on it. This is the main screen on Windows. It is called a desktop. जो हमने ला, लास्ट टाइम मॉनिटर देखा था उसे उस टाइम मैंने आप लोगों को उससे कहा था कि उसे मॉनि डेस्कटॉप भी कहते हैं। जब हम कंप्यूटर की स्विच ऑन जब हम कंप्यूटर स्टार्ट करने के लिए स्विच ऑन करते हैं तब विंडोज़ की स्क्रीन ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाती है और वो जो स्क्रीन ऑटोमेटिकली स्टार्ट होती है वो कुछ ऐसी दिखाई देती है। उसमें यहाँ कुछ आइकॉन्स ये सारे जो दिए हुए हैं उसे आइकॉन्स कहते हैं, यहाँ लिखा हुआ है आइकॉन्स। ये सब जो एक चौरस बॉक्स में दिए हुए हैं उसे क्या कहते हैं, आइकॉन्स। ये पूरी लाइन जो ब्लू है उसे कहते हैं टास्क बार। यहाँ आपको टाइम एंड डेट दिखाई दे रही है, वो टाइम एंड डेट क्या है। ये पूरी जो ब्लू स्क्रीन है उसे डेस्कटॉप कहते हैं और ये है स्टार्ट बटन। स्टार्ट बटन में विंडो का सिंबल दिया हुआ होता है, उसे कहते हैं, ये है स्टार्ट बटन। ये सारे आइकॉन्स, यहाँ स्टार्ट बटन, ये पूरी जो ब्लू लाइन है वो टास्क बार, ये पूरी जो हमें स्क्रीन दिखाई देती है वो डेस्कटॉप और यहाँ लास्ट में डेट एंड टाइम दिया हुआ होता है। आप कभी भी अब कंप्यूटर देखो तो इतनी चीज़ें अब आगे से पहले देखना कि ये चीज़ें होती है या नहीं। हाँ, जब कंप्यूटर मोस्टली अब कंप्यूटर्स में एक स्टार्ट बटन दिया हुआ होता है, उससे उससे हम कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं। कंप्यूटर ऑटोमेटिकली स्टार्ट नहीं होता है। स्टार्ट बटन नीचे कंप्यूटर में एक बड़ा सा बटन दिया हुआ होता है, उसको हम क्लिक करते हैं, इतने ही वो कंप्यूटर सीपीयू में एक बटन होता है, उसको क्लिक करने के बाद हमारा डेस्कटॉप ओपन हो जाता है।
अब mouse pointer, when you move the mouse on the mouse pad you see a small arrow moving on a screen. It shows the position of the mouse on a, on the screen and so this arrow is called a mouse pointer. As you move the mouse on the mouse pad, the mouse pointer on the desk desktop also move. When you move a mouse, जब कल ही मैंने आप लोगों को, मैंने आप लोगों को बताया कि माउस को जब हम मूव करते हैं तो वो माउस पे, माउस पैड पे जब हम माउस को मूव करते हैं तो एक स्मॉल सा एरो हमें डेस्कटॉप पे दिखाई देता है। वो जो डेस्कटॉप पे एक ऐसा एरो हमें डेस्कटॉप पे दिखाई देता है, जो एरो दिखाई देता है उसे क्या कहते हैं? Mouse point, mouse pointer. As you move mouse on the mouse pad, अब हम इस पॉइंटर को थोड़ा बहुत भी मूव करेंगे माउस पॉइंटर को तो ये अपनी अपनी अलग अलग जगह लेगा, वो हिलता है, मूव होगा अलग अलग जगह पे। The mouse pointer on the desktop also moves, वो डेस्कटॉप पे भी मूव होगा। जैसे मैंने पहले माउस का पॉइंटर यहाँ रखा था, अब मैं उसको मूव करके माउस का पॉइंटर यहाँ ले आई। मैंने माउस का पॉइंटर यहाँ रखा था, उसके बाद मैंने माउस का पॉइंटर यहाँ पे ले आई, ये मूव होता है। If you move the mouse for a side to side, the mouse pointer move left to right on the desktop. Similarly, if you move the mouse up or down, the mouse pointer moves up or down on the desktop. अगर हम माउस माउस पॉइंटर को साइड बाय साइड देख, साइड टू साइड मूव करें, जैसे कि पहले माउस यहाँ पे है तो मैंने इसको राइट हैंड साइड मूव किया, यहाँ पे है तो लेफ्ट हैंड साइड मूव किया, यहाँ पे मैं उसको अप मूव कर रही हूँ या इस जगह डाउन मूव कर रही हूँ, तो ये सब माउस पॉइंटर ऐसे हर एक जगह डेस्कटॉप पे मूव होगा। अगर मेरा माउस पॉइंटर, जैसे कि मैं आप लोगों को बताऊँ, मेरा माउस पॉइंटर अभी यहाँ पे है, अगर मुझे उसे डेट के पास ले जाना है तो मैं माउस पॉइंटर को यहाँ से यहाँ लेके आऊँगी तो वो डेस्कटॉप के पास आ जाए। अगर मेरा माउस पॉइंटर यहाँ पे है और मुझे यहाँ स्टार्ट बटन पे लेके आना है तो मैं यहाँ पे माउस पॉइंटर को लेके आऊँगी तो वो स्टार्ट बटन पे आ जाएगा। बस इसी तरह से माउस पॉइंटर मूव होते होते मूव होता है। अब देखते हैं icons. The small The small picture that you see on the desktop are called icons. मैंने आप लोगों को अभी दिखाया कि जो छोटे छोटे पिक्चर्स दिखाई दे रहे हैं उसे कहते हैं icons. And icon stand for a program in a Windows. There are many different program like paint to uh, to draw and color pictures, notepad to write, calculate to simple calculation on the video. अब ये आइकॉन्स कौन कौन से होते हैं? तो आइकॉन्स होते हैं ना, वो अलग अलग प्रोग्राम्स होते हैं। जैसे कि फर्स्ट यहाँ दिखाया गया है पेंट, जो आप लोगों को बहुत पसंद है। पेंट करना आप बच्चों को बहुत अच्छा लगेगा। वहाँ हम कुछ भी अलग नया नया ड्रॉ कर सकते हैं, उसे कलर कर सकते हैं, हमारी मर्जी से कुछ भी बना सकते हैं। सेकंड है नोटपैड, जिसमें हम कुछ भी लिख सकते हैं। थर्ड है कैलकुलेटर, जहाँ हम कैलकुलेशन, सिंपल कैलकुलेशन है वो कर सकते हैं। और भी अल, और भी डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम उसमें होते हैं। Task bar, the bar at the bottom of the desktop is called a taskbar. The bar at the bottom of the desktop is called a taskbar. To right of the taskbar you can see the clock and the time. उसका टास्क बार के राइट साइड में मैंने अभी आप लोगों को दिखाया है कि टाइम और डेट दिए हुए होते हैं ना, मतलब क्लॉक एंड डेट्स। यहाँ पे ये टास्क बार की जो ब्लू लाइन है, यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है डेट एंड टाइम। ये स्टार्ट बटन, तो ये टास्क बार में ही इन्वॉल्व होते हैं। The left of the taskbar you can see a small button called the start button. दिखाया मैंने अभी आप लोगों को जो एक स्मॉल सा बटन होता है वो स्मॉल स्टार्ट बटन है। This is the button that that you will see to start most of the program in a Windows. This button, uh, this button, um, this the button that you will use to start most of the program in a window. इसकी मदद से हम बहुत सारे प्रोग्राम्स ओपन कर सकते हैं। अब हम सीखते हैं स्टार्ट बटन के बारे में, जो भी मैंने आप लोगों को दिखाया कि ये होता है एक स्टार्ट बटन। अभी स्टार्ट बटन पे माउस पॉइंटर लाके जब हम क्लिक करते हैं तो कुछ ऐसी स्क्रीन हमें दिखाई देती है। जब हम स्टार्ट बटन पे क्लिक करके इसे स्टार्ट करते हैं तो हमें कुछ ऐसी स्क्रीन दिखाई देती है डेस्कटॉप पे। देखते हैं, window, in a window a list of commands is called menu.
In a window a list of a command is called a menu. जो लिस्ट, जो विंडोज़ की लिस्ट है कमांड्स की, उसे मेन्यू कहते हैं। Move the mouse pointer on the start button and click the left and click the left mouse button. You will see a menu is called a start menu. जो आप लोगों को एक मेन्यू दिखाई देगा, ये पूरा एक मेन्यू दिखाई दे रहा है, वो है start menu. If you place the mouse pointer on, on an item on the start menu, that item will be highlighted. It will appear with a colored bands over it. अलग अलग नी if you place the mouse pointer on an items on the start menu, it will be highlighted. It will appear with a colored brand over it. अगर मैं यहाँ पे किसी पे भी क्लिक करूँगी ना तो वो थोड़ा हाईलाइट हो जाएगा कि भाई यहाँ पे हम लोगों ने क्लिक किया है। जैसे यहाँ आप लोगों को दिखाई दे रहा है नोटपैड, अगर हम नोटपैड पे क्लिक करेंगे तो नोटपैड हमारा हाईलाइट हो जाएगा। नोटपैड क्या हो जाएगा, हाईलाइट हो जाएगा। इसी तरह अगर हम किसी और भी किसी वर्ड पेड को, कैलकुलेटर को, या तो Microsoft Office Word 2007, Microsoft Office Word, Microsoft Office Excel 2007, इसमें से किसी को भी क्लिक करेंगे तो वो हाईलाइट हो जाएँगे। आगे है sub menus. Look at the start carefully. Some items on have small right arrows. Place the mouse pointer on the menu. Such items that, uh, the, that item will be highlighted and you will see another menu. This menu is called a sub menu. Place the mouse pointer on the all programs. You will see a submenu. It should a list of programs and programs folders on you on your computer.
बच्चों, आप लोगों को यहाँ नोटपैड के पास एक सिंपल छोटा सा एरो, वर्ड के पास ही एक एरो दिखाई दे रहा है। तो ये एरो में होता क्या है, तो यहाँ अंदर उसके भी कुछ सब फोल्डर्स दिए हुए होते हैं जो हमें, जो हमने यूज़फुल होते हैं। तो ये क्या हो गया, ये क्या हो गया सब फोल्डर। अब आगे जहाँ ये ऑल प्रोग्राम्स दिया हुआ है ना, अगर उस पे ये ऑल प्रोग्राम्स पे हम जब क्लिक करते हैं तो क्या होता है, ये ऑल प्रोग्राम्स का मेन्यू कुछ इस तरीके से हमारी स्क्रीन पे खुलता है। ऑल प्रोग्राम्स का वैल्यू कुछ आ, कुछ इस तरह खुलता है। इसमें एसेसरीज है, एरियाज है, ये सब फोल्डर्स हैं और ये सारे विंडो प्रोग्राम्स हैं, ये सारे फोल्डर्स है और ये सारे प्रोग्राम्स हैं। यहाँ window update, window media player, window media center, ये सब दिया हुआ है। एसेसरीज, एरियाज, एरिया एक एकर का कंप्यूटर है तो एकर के जो जो फोल्डर्स होते हैं वो दिए हुए हैं। अब आगे देखते हैं। To the program, click on the program name. If you click on a folder, it will expand and show you another list programs in it. For example, if you click accessories folder, it will expand to show you list of a program stored in. यहाँ ये फर्स्ट एसेसरीज का प्रोग्राम है, अगर वो हम स्टार्ट करेंगे, ये फर्स्ट एसेसरी का प्रोग्राम है, अगर वो हम स्टार्ट करेंगे तो क्या होगा, एसेसरी का फोल्डर हमारी स्क्रीन में कुछ इस तरह खुलेगा। यहाँ फर्स्ट एसेसरी को हाईलाइट किया हुआ है और नीचे सारे उसमें जितने ऑप्शन हैं सब दिए हुए हैं। Calculator, common notepad, print, run, WordPad, ये सब हमारे पार्ट्स है जो इसमें दिए हुए हैं। ये सब एसेसरीज की लिस्ट है। अब आगे देखते हैं कंप्यूटर को शट डाउन मतलब कंप्यूटर बंद कैसे किया जाता है, ये तो सीखना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। Shut down the computer. Place the mouse pointer on the start button on the task bar and click the last, uh, click the left mouse button. You will see the start menu. Click, click the shutdown to switch off the computer.
जो हमें फ़र्स्ट टाइम में एक ये स्क्रीन दिखाई दी थी, उसके यहाँ नीचे स्टार्ट मेन्यू है। स्टार्ट मेन्यू पे क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसी स्क्रीन यहाँ खुल के दिखाई देती है हमें। अब स्टार्ट मेन्यू पे क्लिक करने के बाद जब हम माउस पैड को थो हम देखते हैं तो यहाँ एक स्टार्ट शटडाउन ऑप्शन दिया हुआ है। ये जो शटडाउन का ऑप्शन दिया हुआ है उस पर हम क्लिक करते हैं तो कंप्यूटर क्या हो जाता है, स्विच ऑफ। कंप्यूटर क्या हो जाता है, स्विच ऑफ। बस इसी तरह से हमको स्टार्ट करना, उसमें अलग अलग प्रोग्राम्स खोल खोलना और कंप्यूटर बंद करना, बस ये इजी इजी थिंग्स आपको इस चैप्टर्स में समझाए गए हैं। अगर कुछ ना समझ में आए तो हमने क्या क्या सीखा आज? Starting Windows, icons, task bar, start menu, sub menu क्या क्या होते हैं, उसमें कौन सी लिस्ट होती है और कंप्यूटर बंद कैसे किया जाता है। आपके को इसके आंसर की पीडीएफ व्हाट्सअप कर दी जाएगी। Till then take care, bye bye, see you.